खराब लाइफ स्टाइल के चलते हजारों लोग चर्म रोग की समस्या से परेशान हैं। चर्म रोग में दांत, खाज, खुजली आम समस्याएं हैं, लेकिन समय रहते इनका इलाज नहीं किया गया तो ये पूरे शरीर में फैल सकते हैं। दांत, खाज और खुजली से पीड़ित लोग कई तरह की दवा लेते हैं, क्रीम इस्तेमाल करते हैं, इसके बाद भी उनकी समस्या कम नहीं होती है। चिकित्सकों का मानना है कि शहर में पानी प्रदूषित होने और बढ़ते वायु प्रदूषण के चलते ये समस्या लोगों में आम हो गई है, जिससे काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। चर्म रोगों से ग्रस्त मरीजों का मानना है कि उपचार करने पर यह समस्या तो ठीक हो जाती है, लेकिन कुछ समय बाद ये दोबारा हो जाती है। इसे जड़ से कैसे ठीक किया जाए, तो आज हम इस वीडियो में आपको थ्री इजी टिप्स बताएंगे जो आपको अपने लाइफ स्टाइल में चेंज करना है, जो जड़ से आपके दांत खाज खुजली को ठीक करता है। ऐसा डॉक्टरों का कहना है। काफ़ी बेस्ट ये उपाय है, अगर आप अपने जीवन में लागू करते हैं तो आपके दांत खाज खुजली जड़ से ठीक होंगे और फिर दोबारा नहीं होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जब भी आपको दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम हो तो आपको अपने लाइफ स्टाइल को बदलना पड़ेगा, क्योंकि दांत खाज खुजली एक एलर्जी प्रॉब्लम है जो किसी न किसी चीज़ से एलर्जी के कारण ही होता है, चाहे वो फंगल संक्रमण हो, चाहे बैक्टीरिया संक्रमण हो या यीस्ट संक्रमण हो। अगर आप लाइफ स्टाइल चेंज नहीं करते हैं तो दवा से तो ठीक नहीं होगा पूरी तरह। आराम मिलेगा, सही होगा, जब दवा का लेंगे तब सही हो जाएगा, लेकिन फिर दोबारा होने के चांस उसके सौ परसेंट रहते हैं। ऐसा आप अधिकतर देखेंगे कि दांत दांत खुजली साल, दो साल, तीन साल से चलती है, अरे ठीक नहीं हो रहे। इसका मुख्य कारण है कि अगर आप अपने लाइफ स्टाइल में चेंज नहीं करेंगे तो सौ परसेंट सही नहीं होंगे। तो अगर आपको जड़ से ठीक करना है तो आपको लाइफ स्टाइल चेंज करना ही पड़ेगा। तो वो तीन इजी टिप्स जो मैं बता रहा हूँ उसमें सबसे पहले उपाय की बात करें तो आप जो भी साबुन, शैम्पू, क्रीम इस्तेमाल करते हैं उसे बंद करना होगा, क्योंकि एलर्जी के ये कारण हो सकते हैं। जिन लोगों की स्किन बहुत रूखी होती है वो नॉर्मल साबुन, क्रीम, परफ्यूम उनकी स्किन से रिएक्ट करता है, जिसके कारण दांत खाज खुजली फिर होने के चांस हो जाते हैं, क्योंकि इस केमिकल से बनाता है। कोई साबुन हो, शैम्पू हो, क्रीम हो, वो सब केमिकल से बने होते हैं, वो हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक ही होते हैं, तो फिर होने के चांस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और अगर नॉर्मल आप साबुन, शैम्पू, तेल इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके होने के चांस सौ परसेंट हो जाते हैं। इसीलिए जब आपको दांत खाज खुजली की प्रॉब्लम हो गई है और ठीक नहीं हो रही है, छः महीना साल भर हो गया, अगर नहीं ठीक हो रही है तो ये सब आपको तुरंत बंद करना पड़ेगा। बंद करेंगे तभी आपका सही होगा। अगर ठंड का मौसम है, अगर आप एक दो महीने लगातार बंद करना चाहें तो ज़्यादा बेस्ट है, ना ले साबुन शैम्पू करना ही इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेस्ट है, जड़ से समाप्त हो सकता है। अगर चाहते कि नहीं साबुन वाबुन हम इस्तेमाल करें तो उसके लिए आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन साबुन आता है, जैसे टेटमोसॉल, केटोकोनाजोल में ऐसे साबुन इस्तेमाल करना होगा जो आपके शरीर के लिए लाभदायक होंगे, यानी बैक्टीरिया को ख़त्म करेंगे, फंगल को ख़त्म करेंगे। तो उस प्रकार के साबुन का इस्तेमाल करेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। नॉर्मल साबुन शैम्पू में आपको जो केमिकल मिलते हैं वो आपके शरीर में वो बढ़ावा देते हैं। यही मुख्य कारण है कि लोग अधिकतर ध्यान नहीं देते और हमेशा साबुन शैम्पू उसी को इस्तेमाल करते रहते हैं और सोचते हैं कि जड़ से ठीक हो तो ये कभी जड़ से नहीं ठीक होगा। तो पहला बात ये कि आपको अपने साबुन, शैम्पू, परफ्यूम ये सब तुरंत बंद करना होगा, जिससे आपकी दांत का खुजली जड़ से समाप्त हो।
दूसरे उपाय की बात करें तो जो भी आप भोजन करते हैं, भोजन काफ़ी हमारे ज़िंदगी में अहम है, खासकर एलर्जी में। एलर्जी ऐसे चीज़ों चीज़ों से होता है कि आप सोच नहीं सकते। भोजन से भी काफ़ी ज़्यादा एलर्जी फैलने के चांस होते हैं, तो उन पर भी काफ़ी आपको कंट्रोल करना होगा। कुछ भोजन हमारे शरीर में दांत खाज खुजली को बढ़ावा देते हैं, जिससे ठीक होने के बाद फिर दोबारा होने के चांस हो जाते हैं। अगर आप फिर वही भोजन करते हैं या उस पर ध्यान नहीं देते हैं तो दोबारा होने के सौ परसेंट चांस होते हैं, इसीलिए दांत खुजली सौ परसेंट ठीक नहीं होते हैं। तो आप भोजन में बीज वाले सब्जी का इस्तेमाल करना बंद कर दें, जैसे बैगन, टमाटर, भिंडी आदि जिसमें बीज पाया जाता हो, जिसमें दाने होते हैं, वो सब इस्तेमाल करना बंद कर दें, क्योंकि ये औषधि टाइप की होती है, दांत का खुजली को बढ़ावा देते हैं, एलर्जी को बढ़ावा देते हैं, जिससे फिर होने के चांस हो जाते हैं। इसके अलावा गर्म मसाले वाले भोजन जैसे मीट हुआ, मसालेदार सब्जी हुआ, फास्ट फूड हुआ, यानी काफ़ी मसालेदार सब्जी जो हमारे शरीर में गर्मी करते हैं उनका इस्तेमाल ना करें। और उसके बाद दूध दही, इसका भी काफ़ी कंट्रोल, दही तो एकदम आपको इस्तेमाल नहीं करना है, दूध भी छोड़ दे। अगर दांत हाथ खुजली आपको साल दो तीन साल से नहीं छोड़ रहा है तो दूध भी बंद कर दे, दही भी बंद कर दे, एकदम बंद कर दे। नॉर्मल सादा भोजन ले। आप सादा भोजन लेंगे तो आपका जल्द दांत हाथ खुजली सौ परसेंट होगा, जड़ से समाप्त हो जाएगा। अगर आप अपने लाइफ स्टाइल में ये सब भोजन का नहीं चेंज करेंगे तो फिर होने के चांस रहते हैं। तो जब भी आपको दांत खाज खुजली साल दो साल से नहीं छोड़ रहा है तो ये सब आपको भोजन छोड़ना पड़ेगा, खासकर बैगन, टमाटर, भिंडी, गर्म मसाले वाले सामान, मीट, मुर्गा, पनीर की सब्जी, यानी ज़्यादा मसालेदार सब्जी, और उसके बाद दूध दही सब बंद कर दे। देखिए आपकी दांत खाज खुजली सौ परसेंट जड़ से समाप्त हो जाएगी। तीसरे उपाय की बात करें दोस्तों तो अपने कपड़ों पर विशेष ध्यान दें। जब तक आप त्वचा रोग का इलाज ले रहे हैं तब तक अपने द्वारा प्रयोग में लाई गई हर चीज़ को अलग रखें और टॉवल, नैपकिन, अंडरगारमेंट जैसी चीज़ों को सबसे अलग धोएं। विशेषकर यदि आपके घर में छोटे बच्चे या बुजुर्ग हैं तो कोशिश करें कि जितना हो सके उनके सीधे संपर्क आने से बचे। संक्रमण के दौरान बाकी लोगों के सीधे में आने से स्वस्थ लोगों द्वारा उपयोग में लाई जा रही चीज़ों का इस्तेमाल करने से उनके भी संक्रमित होने के चांस हो जाते हैं, क्योंकि ये फैलता है। बैक्टीरिया इन्फेक्शन जो होता है, Fungal Infection, ये फैलता है, एक से दूसरे में जाता है, एक दूसरे में खाने पर भी ये फैल जाता है। तो कम से कम दूसरे लोगों से संपर्क में रहे, यानी अपने घर के लोगों में अपने कपड़ों खासकर भोजन पे एक साथ ना करें और कपड़े ढीले पहने, क्योंकि अंडरगारमेंट्स जब जब आप ज़्यादा रूखे वाला त्वचा होता है तो उस छीलने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। तो ढीले कपड़े पहने और एक कपड़ा एक दिन पहने, एक दिन से ज़्यादा ना पहने, क्योंकि बार बार एक ही कपड़े पहनने से इन्फेक्शन आपके शरीर में रहता ही है, वो हटता नहीं। इसलिए एक दिन में एक कपड़ा अगले दिन उसे धोकर और धूप में सुखाएं, क्योंकि धूप में बैक्टीरिया या Fungal Infection मर जाते हैं। ऐसे नहीं घर में उसे सुखा दे फिर पहने, ऐसे ना करें। अपने कपड़े पर विशेष ध्यान दें तो आपका Fungal Infection जड़ से समाप्त होने में काफ़ी जल्दी तेज़ी लाएगा। क्योंकि अधिकतर होता है कि आप ध्यान नहीं देते हैं, दो तीन साल हो गया एक ही कपड़े दो तीन दिन तक नहाना नहीं, फिर आपको कपड़े साफ़ सफाई से नहीं, क्योंकि साफ़ सफाई भी काफ़ी महत्व रखता है हमारे कपड़ों में। अगर साफ़ सफाई नहीं रखते हैं तो दाद खुजली के होने के चांस ज़्यादा होते हैं। तो कपड़ों पर विशेष ध्यान दें, एक कपड़ा एक दिन पहने, एक दिन से ज़्यादा ना पहने, रोज़ाना उसे साफ़ करें और धूप में सुखाएं। देखें आपके दांत का खुजली जड़ से समाप्त होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा।
दोस्तों ये तीन ट्रिक्स आपको आम जीवन में अपने फॉलो करना है। लगभग कोई सामान है, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ दवा पे ही ठीक होना चाहते हैं, क्योंकि दवा से तो नॉर्मल अस्सी परसेंट चर्म रोग में ऐसा होता है कि अस्सी परसेंट नीचे रहता है, बीस परसेंट स्किन पे दिखता है। तो जब आप ऊपर दवा लगाते हैं, दवा खाते हो तो ठीक हो जाता है, लेकिन अंदर से पूरी तरह ठीक नहीं होता है। जब आप दवा छोड़ते हैं तो एक दो महीने बाद फिर ऐसा होता है कि वो हो जाता है, क्योंकि फिर वही प्रॉब्लम, फिर वही भोजन, फिर वही कपड़े ऐसे ख़राब तरीके से पहनना और साफ़ सफाई ना रखना, तो फिर वही प्रॉब्लम हो ही जाता है, दांत खाज खुजली होता है। अगर जड़ से छुड़ाना है तो आपको ये तीन चीज़ों को हमेशा फॉलो करना होगा। आपको केमिकल युक्त जो आपको सूट नहीं करा उसे साबुन शैम्पू को इस्तेमाल करना एकदम बंद करना होगा, गर्म चीज़ों को खाना एकदम बंद करना होगा और अपने कपड़ों पर विशेष ध्यान। ऐसा छः महीना आप कर देंगे तो आपके दांत खाज खुजली जड़ से समाप्त होने के चांस सौ परसेंट होंगे और सौ परसेंट दांत खाज खुजली आपके समाप्त हो भी जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।